आज का राशीफल the 20th of February 2024, आज का दिन, 20 फरवरी 2024, मंगलवार, माग माह के शुकल पक्ष की एकादशी तिथी है। इस दिन आरद्रा नक्षत्र प्रीती योग और आयुश्मान योग का सयोग होगा, जो की धार्मिक द्रिष्टी से महत्वपून हो सकता है। आरद्रा नक्षत्र पुधवारी ग्रह के अधिपती को दर्शाता है, जो की सयम और विवेक का प्रतीक है। प्रीती योग भाग्यशाली और सौभाग्यवान योग होता है, जो शुब कार्यों के लिए अच्छा होता है। प्रीती योग सामर्थे और प्रेम को बढ़ावा देता है, जबकि आयुश्मान योग स्वास्थे और लंबी आयू के लिए शुब माना जाता है। शुब मुहूर्ट की बात करते हुए, दिन के अभिजीत मुहूर्ट 12 बच के 12 मिनट से 12 बच के 57 मिनट तक रहेगा, अभिजीत मुहूर्ट एक शुब समय होता है जो कि किसी भी शुब कार्यों के लिए अनुकूल होता है। इस मुहूर्ट में किये गए कार्यों की सफलता की संभावना बढ़ जाती है। राहुकाल 3 बच के 22 मिनट से 4 बच के 46 मिनट मिनट तक रहेगा। राहुकाल एक अशुब समय होता है, जिसके दौरान शुब कार्यों की अनिवार्यता होती है। इस समय में शुब कार्य करना अशुब माना जाता है। आज सूर्य देव कुम्ह राशी में और चंद्र देव मिथुन राशी में रहेंगे, ये ग्रहों के अध्वितिय स्थिती को दर्शाता है। कुम राशी में सूर्य की स्थिती सामाजिक और तक्मी की प्रगती को संकेत कर सकती है, जबकि मिथुन राशी में चंद्र की स्थिती गुद्धी, समवाद और ज्यान को बढ़ावा दे सकती है। इस सयोग का महत्वपून प्रभाव लोगों के विचारों और सामाजिक संबंधों पर हो सकता है। इसके साथ ही इस दिन भीष्ण वादशी का भी मनाया जाएगा, जो की हिंदू परमपरा में महत्वपून है। ये दिन भगवान भीष्ण को श्रधान जली अर्पित करने के रवी योगी समरिधी और उत्तम स्वास्थे के लिए शुग माना जाता है। इस दिन के विशेश स्थितियों का ध्यान रखकर लोग अपने जीवन में सुधार कर सकते हैं और शुग कार्यों को समाप्ट कर सकते हैं। आज मंगलवार है। मंगलवार को हिंदू धर्म में बड़ा महत्व है, खासकर भगवान हनुमान के पूजन के लिए। मंगलवार को भगवान हनुमान की पूजा और अर्चना करने से उनका आशिरवाद प्राप्त होता है। हनुमान जी का भक्ती और पूजन भक्तों को शौर्य साहस और सयम की शक्ती प्रदान करता है। हनुमान जी का ध्यान करे और उनके मंत्र ओम हनुमते नमह का जाप करे। पूजा और अर्चना हनुमान जी को सिंदू, लाल चंदन और बिल्वपत्व से पूजे। उन्हें मिठाई, फल और प्रसाद के रूप में अर्पित करे। इन उपायों का पालन करके और हनुमान जी के नाम पर श्रद्धा और विश्वास रखकर आप हनुमान जी के आशीरवाद को प्राप्त कर सकते हैं। कुंदली में मंगल ब्रह को शक्तिशाली बनाने के लिए कुछ सुझाव हैं। मंगल की पूजा, मंगल की पूजा करने से उसके नकारात्म प्रभाव को कम किया जा सकता है और शुब प्रभाव को बढ़ाया जा सकता है। मंगल मंत्र, मंगल के मंत्र का जाप करने से उसकी शक्ति को बढ़ाया जा सकता है। ओम्करांकरी क्रॉन सहभोमाय नमः यह मंत्र मंगल के लिए अत्यंत शक्तिशाली माना जाता है। दान, मंगल के दान से भी उसकी क्रोध शक्ति को नियंत्रित किया जा सकता है। लाल रंग के कपड़े, मसूर की दाल, मतर, तामर और लोहे का दान भी किया जा सकता है। आईए जानते हैं कि आज का दिन बारह राशियों के लिए कैसा रहने वाला है। मेश राशिफल टुडेज एरीज होरस को आज का दिन मेश राशि के लोगों के लिए सकारात्मक परिनाम लाने की संभावना है। आपको बड़ों के साथ आदर और सम्मान बनाये रखने की आवश्यक्ता हो सकती है। सामाजिक मामलों में आप मिलजूल कर सुलजाव प्राप्त करेंगे और महत्वपोन कार्यों को गती पकड़ेंगे। आपके मन में भायचारे की भावना बनी रहेगी और आपको एक के बाद एक शुब सूचना सुनने को मिल सकती है। यदि आप किसी लंबी दूरी की यात्रा पर जाएं तो वहाँ आपके लिए अच्छा साबित हो सकती है। आपके करीबी भी आपकी बातों से प्रसन रहेंगे और व्यापार में आपके साथी का भरोसा भी आपको काम्याब बनाए रखने में मदद करेगा। हाला कि किसी पुरानी गलती को लेकर आपको पच्छतावा हो सकता है लेकिन मतापिता के आशीरवाद से आपके कोई रुका हुआ काम पुरा होगा। इस दिन अपने कारियों को समझे और सावधानी से आगे बढ़ें ताकि आप सकारात्म परिनाम प्राप कर। सकें, आज के लिए शुभन दो, आज के लिए शुभरंग के सरिया, मेश राशी का उपाई प्रैमेडी, मेश राशी के लिए आज का उपाई है ओम मंगलाय नमः, मंत्र का जाप करना। इस मंत्र के जाप से आपका दिन शुब होगा और आपको समस्याओं से बचाव मिलेगा। इस मंत्र को ध्यान से और श्रधा पूर्वक जाप करने से आपकी मनुकामनाय पूरी होंगी और आपको सफलता मिलेगी। इसके अलावा, आपको ध्यान रखना चाहिए कि आप इस मंत्र का जाप करे और अपने मन को शान्त और स्थिर रखे। आज का दिन व्रिश राशी के लोगों के लिए आनंदमय और सकारात्मक रहने वाला है। आपको वानी और व्यवहार में मधुर्ता की भावना बनी रहेगी, जिससे आपके आसपास के लोग खुश और संतुष्ट महसूस करेंगे। आप जीवन स्तर को बहतर बनाने की कोशिश में लगे रहेंगे और अपने लक्ष्यों की और प्रगती करेंगे। आपको परिवार में किसी सदस्य की और से शुब सूचना सुनने को मिल सकती है, जो आपके दिन को और भी खास बना सकती है। आपके घर में किसी सर्प्राइज पार्टी का आयोजिन हो सकता है, जिसमें आप अपने परिवार और दोस्तों के साथ खुशियों का साजह करेंगे। आप अपने मित्रों के साथ किसी यात्रा पर जाने का प्लानिंग कर सकते हैं, जो आपके लिए रिफ्रेशिंग और मनोरंजन से भरकूर हो सकती है। वेंकिन क्षेत्र में कार्यरत लोग अपनी बचत की योजनाव पर ध्यान केंद्रित करेंगे और धन के मामले में वृध्धी हो सकती है। आपको माताजी से किये गईवादों को समय रहते पूरा करना होगा, ताकि कोई समस्या ना उत्बन हो। इस दिन का आनंद और सकारात्मक्ता का माहौल आपको जीवन में नई उर्जा और उत्साह भर सकता है। आज के लिए शुभन्क तीन, आज के लिए शुभरंग सफेद, व्रिशब राशी का उपाई प्रेमडी। व्रिशब राशी के लिए आज का उपाई है ओम हनुमते रुद्राए, मंत्र का जाप करना। इस मंत्र के जाप से आपकी रक्षा होगी और आपको सभी प्रकार की बाधाउं से मुक्ती मिलेगी। भगवान हनुमान का ध्यान और मंत्र जाप करने से आपकी शक्ती और साहस बढ़ेगा, और आप अपने लक्षयों को प्राप्त करने में सफल होंगे। इस मंत्र का जाप करने से आपको मानसिक शांती और आत्म विश्वास मिलेगा। इसे ध्यानपूरवक और श्रधापूरवक जाप करें और अपने जीवन में सकारात्मक परिनाम देखें। मिथुन राशिफल टूडेज जेमिनाई होरसकोग आज का दिन मिथुन राशी के लोगों के लिए मान और सम्मान में वृद्धी लाने वाला है। आपकी कला कोशल में सुधार होगा और आप अपनी रचनात्मक गतिविधियों को बढ़ावा देंगी जिससे आपका संचार और व्यक्तिगत मामले में सफलता मिलेगी। हाला कि आपको व्यापार में किसी अजनवी पर भरोसा करने से बचना चाहिए क्योंकि यह नुक्सान दे सकता है। पारिवारिक मामलों में सावधान रहने की आवश्यक्ता है और आपको वरिष्ट सदस्यों से किसी बात को ले पास मिल सकता है। इस दिन के संदेश से यह स्पष्ट होता है कि आपको विश्वास धात से बचने के लिए सतर प्रहना चाहिए और अपने निर्ण्यों को सावधानी से लेना चाहिए। हनुमान जी भगवान शिव के अवतार माने जाते हैं और उनके उपासन से विजय और सपलता प्राप्त होती है। कर्क राशी के लोगों के लिए सूज बूच से भरा होने की संभावना है। आपको कार्यक्षेत में किसी बात को लेकर जल्दबाजी नहीं दिखानी चाहिए बल्कि उच्चित अफसर पर पूरा ध्यान देना चाहिए। गरीगों की सलाह पर चलना और उन्हें सहारा देना आपके लिए अच्छा हो सकता है। जिससे आपके कर्म और आपके समाज में स्थान में उन्दती हो सकती है। कार्यक्षेट्र में आपने कुछ नई तकनीकों को अपना कर अपने व्यापार को बहतर बनाने की कोशिश में λगना होगा। आपको आर्थिक मामलों में धहर्यब बनाय रखना चाहिए और त्याग और सहयोग की भावना को साथ लेकर चलना चाहिए। रिष्टों का सम्मान करना और अपनी आय और व्याय के लिए बजट बनाकर चलना आपके लिए आज अच्छा हो सकता है। इस दिन के संदेश से यह स्पष्ट होता है कि आपको विचार शीलता और विवेग पून निर्नय लेने की आवश्यक्ता है ताकि आप अपने लख्षों की दिशा में प्रगती कर सकें। आज के लिए शुभनक आख, आज के लिए शुभरंग बैंगनी, करक राशी का उपाई प्रेमडी, करक राशी के लिए आज का उपाई है सिंदूर का तिलक लगाने से मा दुर्गा की क्रिपा प्राप्त होती है और आपको सुरक्षा और सम्रिद्धी की प्राप्ती होती ह इसके साथ ही नीले अप्राजिता फूल मा को अर्पित करे। ये फूल मा दुर्गा के प्रतीक होते हैं और उनकी कृपा और आशीरवाद को प्राप्त करने में मदद करते हैं। मा दुर्गा की आराधना से आपका मन शांत होता है और आपको शक्ती और साहस की प्राप्ती होती है। इसके अलावा, आपके जीवन में सुख, सम्रिध्धी और सफलता की व्रिध्धी होती है। सिंदूर का तिलक लगाने से भी आपको मा दुर्गा की कृपा प्राप होती है और आपके जीवन में सुरक्षा और समृध्धी का आभास होता है। आपका जीवन समृध्धी से भरा रहेगा और किसी भी प्रकार की समस्या से निवृती मिलेगी। सिंग राशिफल टुडेज लियो हरसको आज का दिन सिंग राशी के लोगों के लिए धन धान्य में वृध्धी और समृध्धी के लिए एक शुब संकेत है। आपको सबको साथ लेकर चलने की कोशिश में आगे बढ़ने का मौका मिलेगा जिससे आपका समाज में स्थान मजबूत होगा। हाला कि किसी मन की इच्छा के पूर्ती होने से आपको थोड़ी परेशानी हो सकती है लेकिन इसे सहने की आवश्यक्ता है। कारोबार में आपका पूरा फोकस रहेगा और आप महत्वकूर्य कार्यों को गती देने में सफल होंगे। आपके रुके हुए कामों को पूरा होने से आपकी खुशी में कोई सीमा नहीं रहेगी। माता-पिता के साथ अपने मन की बात कहने का मौका भी मिलेगा, जो आपके परिवारिय संबंधों को मजबूत करेगा। आपको कुछ मिरोधियों से सावधान रहने की आवश्यक्ता है, लेकिन संतान की तरक्की के मार्ग में कोई बाधा नहीं आएगी। इस दिन के संदेश से यह स्पाष्ट होता है कि आपको अपनी कार्य शेली में सकारात्मक्ता और धैर्य बनाये रखने की आवश्यक्ता है, जिससे आप अपने लक्षों की प्राप्ती में सफल हो सकें। भोजन में लाल पदार्खों का सेवन करने से आपकी रख संचरन में सुधार होता है और आपका स्वास्थे सुधरता है। लाल वस्प्र पहनने से आपकी आत्मिश्वास में व्रिद्धी होती है और आपको अपने लक्षों की प्राप्ती में मदद मिलती है। इसके आज का दिन कन्या राशी के लोगों के लिए पैत्रिक संपत्ती संबंदित मामले में अच्छा रहने वाला है. आपको किसी महत्वपून चर्चा में सम्मिलित होने की संभावना है जिससे आपका सामाजिक स्थान मजबूत होगा. आपकी सुख सुविधा में वृद्धी आपको व्यापार के कारियों में आगे बढ़ने की संभावना है और मामा पक्ष से आपको धनलाब हो रहा है. किसी सरकारी योजना में निवेश करना आपके लिए फायदेमन सावित हो सकता है. ससुराल पक्ष से भी आपको कुछ अच्छी खबरे सुनने को मिल सकती है. इस के लिए शुब रंग, नारंगी. कन्या राशी का उपाई प्रेमेडी. कन्या राशी के लिए आज का उपाई है. हनुमान जी को स्मरंग करके घर में मुख्य द्वार का उपर लाल जंडा उठाएं. हनुमान जी का स्मरंग करने से आपके मन में स्थिर्ता और उत्साह का अ ज़न्डा उठाने से आपके घर में सकारात्मक्ता और संधर्श की उर्जा का संचार होता है और आपके द्वारा किये गए सभी कार्य सफल होते हैं. इस उपाए के अनुसार करने से आपकी सभी कामनाएं पून होंगी और आपका दिन शुब होगा. तुला राशिफल टुडेज लिब्रा होरस्कोब होने के आसार हैं, जो आपके संबंधों को नुकसान से बचाएगा. भागया आपके साथ होगा और आपको संतान के लिए कुछ अच्छी खबरें मिल सकती हैं, जैसे की नई नौकरी की प्राप्ती या उनकी अच्छी सेहत. हाला कि आपको अपने किसी मित्र की सेहत की चिंता सता सकती है, जिसमें आपको उनका साथ देना और उनके लिए सहायता प्रदान करना अत्यांत महत्वपूर्ण होगा. आज के लिए शुभन तीन, आज के लिए शुभरंग, हलका लाल, तुला राशी का उपाए ग्रेमरी. तुला राशी के लिए आज का उपाए है आज ओम नमह शिवाय मंत्र का जाप करे और शिव चालीसा का पाथ करे. इस उपाए से आपको सुख, समृध्धी और शांती की प्राप्ति होगी. ओम नमह शिवाय मंत्र का जाप करने से आप अपने मानसिक और आध्यात्मिक स्थिती को स्थिर और शांत बनाए रख सकते हैं. इस मंत्र का जाप करने से आपके चित्की शुधी होती है और आपको आत्मिश्वास में विद्धी होती है शिब चालीसा का पाट करने से आपके जीवन में सम्रिद्धी और सुख शांती का अनुभब होता है इसके अलावा, शिब चालीसा का पाठ करने से संकटों और दुखों से मुप्ती मिलती है और आपके जीवन में आनंद और शांती का अनुभब होता है इस प्रकार आज का उपाय अपना कर आप अपने जीवन में सुख, समृध्धी और शांती की प्राप्ती कर सकते हैं व्रिष्चिक राशिफल टूदेज स्कॉप्यो होरस्कोप आज का दिन व्रिष्चिक राशी के लोगों के लिए मध्यम रूप से फलदायक रहेगा यह एक दिन हो सकता है जब आपको कुछ मध्यम स्तर की समस्याओं का सामना करना पड़े यदि आप किसी यात्रा पर जाने की योजना बना रहे हैं तो सुनिश्चित करें कि आप वाहन को समभाल कर चलाते हैं और सुरक्षित रहते हैं आपका ध्यान आर्थिक मुद्दो पर रहेगा और आप अपने लक्षों के प्रती समर्पित न जराएंगे इस दिन आपको परिजनों की बातों को अंदेखा नहीं करना चाहिए क्योंकि उनकी सलाह और समर्थन आपके लिए महत्वपून हो सकते हैं किसी सरकारी योजना का आपको पूरा लाब मिल सकता है और यदि आपने किसी सेवधन उधार लिया है तो वह भी आपको वापस मिल सकता है हालां कि यात्रा पर जाने से पहले सावधानी बरते और माता-पिता की सलाह का महत्वप जाने अगर आपके बीच भाई-बहनों के बीच अनबन हो रही है तो इसे दूर करने के लिए प्रयास्त रहें आज के लिए शुभन्क 31 आज के लिए शुभरं, लाल व्रिश्चिक राशी का उपाई प्रैमेडी व्रिश्चिक राशी के लिए आज का उपाय है आपको हनुमान मंदिर में बैखकर 11 बार हनुमान 40 का पार्ट करना चाहिए यह उपाय आपकी परेशानी को दूर करने में मदद करेगा और आपको शांती और सम्रिद्धी प्राप्त होगी हनुमान चालीसा का पाठ करने से आपको मानसिक और आध्यात्मिक शान्ती मिलती है हनुमान जी की कृपा से आपके जीवन में सभी परेशानिया दूर होती है और आपको सफलता की प्राप्ती होती है इस उपाय को नियमित रूप से करने से आपका आत्म विश्वास बढ़ता है और आपको नई उर्जा मिलती है इस प्रकार आज का उपाय अपना कर आप अपनी समस्याओं को हल कर सकते हैं और अपने जीवन को सकारात्मक दिशा में ले जा सकते हैं धनू राशिफल टूडेश साजिटेरियस होरस्कोब आज का दिन धनू राशी के लिए मान सम्मान को बढ़ाने वाला रहेगा यह एक उत्तम समय हो सकता है जब आप अपने कार्यक शित्र में नईपद की प्राप्ति कर सकते हैं जो आपके जीवन साथी के लिए भी उत्तम होगा आप टीमवर्ग के माध्यम से काम करके किसी भी काम को आसानी से पूरा कर सकते हैं आपको स्थाइत्व की भावनाओं का सहारा मिलेगा और आप अपने महत्वपून कामों पर पूरा ध्यान लगाएंगे यह आपके कार्यकों सुगम और सफल बनाए रखने में मदद करेगा अगर आपने कुछ बातों को गुप्त रखा है तो आज वह परिवार के सदस्यों के सामने आ सकती है जो आपके बारे में अधिक समझ सकते हैं आप अपने घर के निर्मान योजनाओं को बना सकते हैं और और योगिक मामलों को आसानी से सवार सकते हैं इस समय में आपका निवेश और कारोबारिक योजनाय भी सफलता की और बढ़ सकती है आज के लिए शुभन दो आज के लिए शुगरंग भूरा धनु राशी का उपाई प्रेमेडी धनु राशी के लिए आज का उपाई है घर के दर्वाजे पर ओम चिन्ह के साथ स्वस्तिक चिन्ह बनाए इसका पालन करने से नकारात्मक प्रभावों से मुक्ती मिलेगी और आपके घर में पॉजितिविटी बढ़ेगी स्वस्तिक चिन्ध हिंदू संस्कृती में शुभता का प्रतीक है और उसे घर के द्वार पर बनाने से घर में सकारात्मक पूर्जा का संचार होता है वहाँ शांती, सुख और समृद्धी का वातावरन बनता है ओम चिन्ध भी आत्मा की शुधता और आत्मचिंतन का प्रतीक है इस प्रकार इन दोनों चिन्धों को मिलाकर घर के द्वार पर बनाना आपके घर को पॉजिटिव उर्जा से भर देगा और आपको नकारात्मक्ता से मुक्ती मिलेगी आज का दिन मकर राशी के लिए मिश्वित रूप से फलदायक होने वाला है आपको अपने खर्चों को लेकर सावधानी बरतने की आवश्यक्ता है और एक बजट बनाने में मदद मिल सकती है धन के प्रबंधन में सावधानी बरतना महत्वपूर्ण होगा ताकि आपका अच्छा भविश्य सुनिश्चित रहे आपको अपनी मेहनत और प्रयासों को जारी रखने की आवश्यक्ता है क्योंकि इससे आप अपने लक्षयों तक पहुँच सकते है आपको किसी परिवार के सदस्य की चिंता का सामना करना पर सकता है जिसमें आपको उनके साथ सहनुभूती और समर्थन देने की आवश्यक्ता हो सकती है स्वास्थे के मामले में भी आपको सतर्क रहने की आवश्यक्ता है क्योंकि कोई पुराना रोग फिर से उभर सकता है आपको किसी बहरी व्यक्ति के मामले में हस्तक्षेप करने से बचना चाहिए क्योंकि यह आपको नुक्सान पहुचा सकता है अगर आपको किसी की मदद करने का मौका मिलता है तो आपको उसे अवश्य उठाना चाहिए यह आपके और आपके आसपास के लोगों के बीच सत्भाव और समर्थन की भावना को बढ़ाएगा आज के लिए शुभन, साथ आज के लिए शुभरंग, फिरोजा मकर राशी के लिए आज का उपाय है सुन्दर कांद का पाठ करना सुन्दर कांद भगवान हनुमान के जीवन के उत्कृष्ट भटनाओं का वर्नन करता है और उसके पाठ से आपको शांती, सुरक्षा और सभी प्रकार की परिशानियों का समाधन मिलता है सुन्दर कांद का पाठ करने से आपकी आध्यात में पूर्जा बढ़ेगी और आपको मानसिक शांती मिलेगी इसके अलावा, यह आपको सभी प्रकार की कश्टों और बाधाओं से मुक्ती दिलाता है और आपकी जीवन में सुक शांती का संचार करता है आज का दिन कुम राशी के लिए मिला जुला रहने वाला है आपको अपने मित्रों के साथ तालमिल बनाए रखने और प्रतिस पर्धा में आगे बढ़ने का मौका मिलेगा जिससे आपके लिए अच्छा रहेगा आपके कला कौशल से लोग आपको आसानी से प्रभावित होंगे और आप अपने विशेश शेत्र में महत्वकून योगदान देंगे आप अपने करीबी लोगों के साथ मनोरंजन के कार्यक्रम में भी सम्मिलित हो सकते हैं जो आपके बंधूओं के साथ अच्छे वक्त बिताने का मौका प्रदान करेगा आपकी रुची में कोई महत्वकून विशे होने की संभावना है और आप उसमें कोई रुची और समर्थन दिखाएंगे लापकारी अवसरों पर भी ध्यान देना महत्वकून होगा लिकिन धन उधार देने से बचे क्योंकि ये आपके लिए परिशानी का कारण बन सकता है आपकी मेहनत और कठिन परिश्रम से आप नौकरी में कार्यरत लोगों को अपने प्रदर्शन से प्रसंद करेंगे और उन्हें आपके साथ अच्छे संबंध बनाने का मौका मिलेगा आज के लिए शुभन तैस आज के लिए शुभरंग नीला कुम राशी का उपाई प्रेमेडी कुम राशी के लिए आज का उपाई है जै सिया राम जै हनुमान मंत्र का पूरे दिन जाप करना यह मंत्र भगवान राम और हनुमान को समर्पित है और इसका जाप करने से आपको आत्मिश्वास मिलता है भई और चिंता का संघर्ष करने की शक्ती मिलती है और समस्क दुखों और विग्णों से बचाव होता है। इस मंत्र का जाप करने से आपका मन शांत और स्थिर रहता है और आप अपने लक्षियों की प्राप्ती में सफल होते हैं। मीन राशिफल टुडेइस पाइसीज होरस्कोप आज का दिन मीन राशी के लिए सुख समृद्धी को बढ़ाने वाला है। आपको ध्यान देना होगा कि आप आवेश में आकर कोई जल्दबाजी में निर्नय न ले क्योंकि ऐसा करने से बाद में पच्चतावा हो सकता है। आ और इसमें आपको अपने भाईयों से मदद लेनी पर सकती है। आपके रक्त संबंधी रिष्टों में मजबूती आएगी और किसी की सलाह पर चलना आपके लिए अच्छा रहेगा। आपसे वरिष्ट सदस्यों के साथ किसी बात को लेकर जिद न दिखाएं क्योंकि ऐसा क करने से आपके संबंधों में असुविधा आ सकती है। धेर्य और समझ से आप अपने रिष्टों को मजबूत और स्थाए बना सकते हैं। आज के लिए शुभन आत्म आज के लिए शुभरंग पीला मीन राशी का उपाई प्रेमडी मीन राशी के लिए आज का उपाई है ह आपको शांती और सुख की प्राप्ती में मदद कर सकता है। इसके अलावा आपको स्वयम को शांती और स्थिर्ता के साथ रखने का प्रयास करना चाहिए और अपने कामों को समृद्धी से पूरा करने के लिए मेहनत करना चाहिए।